NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT.
अभी छात्रों को सीखना ये काम उनका है ऐसा लगता ही नहीं। उनको ऐसा लगता है कि इन शिक्षक को पगार मिलता है, इन्हें कुछ काम नहीं, इनको सिखाने बोला गया है और वो आकर हमें सिखाते हैं। अगर आपने छात्रों से खुलकर बात की और उनसे पूछा कि उनका सीखने के बारे में क्या ख्याल है, तो बोलेंगे इन लोगों को कुछ काम नहीं है, इनको स्कूल में भर्ती कराते हैं और हमें सिखाते हैं। इसलिए क्योंकि उनको सीखने की प्रक्रिया से लगाव नहीं है, उनको ऐसा लगता है ये शिक्षक का काम है और अवगत कराना और होमवर्क करना ये माँ बाप का काम है, उन्हें वो खुद का नहीं लगता। तुमको वो काम अपना सा कब लगेगा? जब वो काम उन्हें चुनौती के रूप में दिया होगा। इसलिए चुनौती का बहुत बड़ा महत्व है शिक्षण प्रक्रिया में। लेकिन हमारी सिस्टम में हम ऐसी चीजों को या पाठ्य पुस्तक को चैलेंज के रूप में नहीं देखते। हमें यह समझना पड़ेगा। हमने यह अनुभव कहने के बाद सब चुनौती देने लगे। छात्र किताबों पर किताबें पढ़ने लगे। कुछ शिक्षक ने फिर सवाल उठाया, सिर्फ पढ़ने से थोड़ी होगा। हमने भी बोला, हाँ, सिर्फ पढ़कर कुछ नहीं होने वाला। तो फिर हमने बोला, चुनौती और अलग प्रकार से देंगे। देखिए, मराठी भाषा की या गणित की चुनौती कैसे डेवलप होते गए। हमने तय किया अलग प्रकार से चुनौती देंगे। एक शिक्षक ने क्या चुनौती दी? उसने कहा, हमें क्या करना है, हमें ग्यारहवां पाठ सीखना है। तो फिर उन्होंने कहा, आज तुम्हें चैलेंज है, हम देखेंगे ग्यारहवें पाठ में सबसे ज्यादा सवाल कौन तैयार करता है। अभी तक हमने छात्रों को स्वाध्याय करने दिया है पूरी किताब पढ़ने के बाद, पर यह चीज आप उल्टी कर रहे हैं। पहले बोला था किताबें पढ़कर आने के लिए कौन कितना पढ़ेगा, कौन कितने पाठ पढ़ेगा, और यह सफर शुरू हुआ कि कौन कितने सवाल तैयार कर सकता है। फिर घर जाने से पहले छात्रों का काम शुरू हो गया। जैसे ही चैलेंज कहा, छात्रों का काम शुरू। सबसे ज्यादा सवाल उन्हें तैयार करने थे। अभी पाठ में कौन कितने प्रश्न तैयार करेंगे, इसका सफर शुरू हुआ। सवाल कैसे निकालने हैं ये शिक्षक ने नहीं कहा। छात्रों ने एक दूसरे की मदद की और उन्होंने सवाल निकाले। आपको आश्चर्य लगेगा, हम जब ऐसा चैलेंज बच्चों को देते हैं तब एक एक टॉपिक पर या एक एक पाठ पर डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ इतने सवाल छात्रों निकालने लगे। आप सोचिए, उसको कोई एक ग्यारहवां पाठ अगर बोल भाषा का और वो पाठ पर छात्रों ने 330 सवाल निकाले हैं, तो फिर उस पाठ में बाकी क्या रहा होगा? कुछ भी बाकी नहीं रहेगा। इतना वो पाठ सवाल निकालकर सीख गए छात्र। इतना वो पाठ बच्चों ने पढ़ लिया। एक एक लाइन पर तीन चार सवाल छात्रों ने निकाले। ऐसे बहुत सारे सवाल छात्रों ने निकाले और ये करने के बाद शिक्षक को ध्यान में आया, अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं, पूरा पाठ तो छात्रों ने खुद से पढ़ा। इस तरह से छात्र प्रश्न निकालने लगे और इस तरह से आगे जाने लगे।
इन सवालों के बारे में आपको बोलता हूँ, फिर आगे जाएँगे। जब हमें ये काम त्रिपुरा में करना था, त्रिपुरा में बंगाली बोलने वाले बहुत लोग हैं, वहाँ बंगाली भाषा ज़्यादा बोली जाती है। ये ट्रेनिंग वहाँ पर करना था और मुझे बंगाली नहीं आती, उनको मराठी नहीं आती और हिंदी का भी अच्छा ट्यूनिंग नहीं है। इसलिए सहायक रे नामक एक एलएफई का कार्य करता है जो मूलतः बंगाल से है, पर फिलहाल महाराष्ट्र में रहता है। वो मेरे दुभाषी के तौर पर काम करने वाला था त्रिपुरा में और दुभाषी का काम समझने के लिए वो वाशिम आ गया। वाशिम ने हमने उससे हमारा काम दिखाना शुरू किया। हम चिखली बुद्रुक के स्कूल में गए। चिखली बुद्रुक के शिक्षकों ने उन्हें बताया हम किस तरह का काम करते हैं। छात्र एक एक पाठ के इतने सारे सवाल पूछते हैं, तो उसमें छात्रों के सवाल निकाली हुई नोटबुक देखी और वो आश्चर्यचकित हो गया कि इतने सारे सवाल निकालते हैं। और फिर वो बोलने लगा, क्या बोलने लगा, इन छात्रों को इतने सवाल आते हैं तो क्या उनके उत्तर भी उन्हें मालूम है? छात्रों ने कहा बिल्कुल। उन्होंने कहा यह कैसे हो सकता है कि एक पाठ के 430 सवाल निकाले हैं। हमने हमारे ट्रेडिशनल सिस्टम में यह पता नहीं 430 सवाल का जवाब आएगा, क्योंकि हमने वो प्रश्न निकाले ही नहीं। पर अगर आपने खुद प्रश्न निकाला है तो उसका उत्तर आपको मालूम होगा। उस पर उसका भरोसा नहीं हो रहा था। उसने और एक बच्ची की नोटबुक ली, उसका नाम था पूजा। पूजा की खासियत यह थी कि पूजा कहती थी, आज तक ऐसा एक भी दिन नहीं गया जिस दिन दिन खत्म हो गया लेकिन मेरे सवाल खत्म हो गए। दिन तो खत्म हो जाता है लेकिन मेरे सवाल खत्म नहीं होते। कभी 330 होते हैं, कभी 400 होते हैं, फिर भी पाठ बाकी रहता है, सवाल निकालना अभी बाकी होता है। फिर उन्होंने पूजा की नोटबुक हाथ में ली और उसे सवाल पूछने लगे। जिस गति से सहायक रे सवाल पूछ रहा था उस गति से पूजा उन सवालों का जवाब दे रही थी। कुछ प्रश्न उसने पूछे और फिर वह हक्का बक्का हो गया और वह कहने लगा, अभी तक हमने जवाब देना या लिखना सिखाया है, आपने तो बच्चों को क्वेश्चन सिखाए और हमसे ज्यादा गति से बच्चे पढ़ रहे हैं। सहायक का यह सुनने के बाद हमारे ध्यान में आया कि हमारे सिस्टम में सवाल किसी और ने निकाल के रखे हैं और उनके जवाबों का रट्टा मारकर हम सब पास हुए हैं। अभी सवाल भी हम ढूंढ रहे हैं और उनके जवाब भी हमें आ रहे हैं। इसलिए हमें किसी ने सवाल निकालना सिखाया नहीं, हमें सिर्फ जवाब सिखाए, सवाल निकालना नहीं सिखाया। इसका बहुत बड़ा प्रॉब्लम ऐसा हुआ कि हमारी जिज्ञासु वृत्ति खत्म हो गई। अभी हमें सवाल ही नहीं आते हैं, इसलिए क्योंकि हमें सवाल निकालना सिखाया नहीं। इस तरह से सवाल निकालने की प्रक्रिया विकसित होती है और छात्र पाठ के ऊपर पाठ पढ़ते गए।